Lesson 5 The Doll's Festival. Festivals are special occasions. Festivals means त्योहार। स्टूडेंट्स, इस लेसन में हम लोग डॉल फेस्टिवल के बारे में पढ़ेंगे। As you know, festivals are very special occasions. Festival जो होते हैं वो बहुत ही ख़ास अवसर होते हैं। क्यों? On festivals day we do things that make us happy. Festival वाले दिन हम वो चीज़ें करते हैं जो हमें खुश करती हैं। हमारे इंडिया में बहुत से फेस्टिवल्स होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल होली होता है, दिवाली होता है, ईद होती है, क्रिसमस होता है, रक्षाबंधन होता है, पोंगल, ओनम, न जाने कितने फेस्टिवल्स होते हैं। और वो सारे फेस्टिवल्स हम इंडियंस इंजॉय करते हैं। उस दिन हम वो सारी चीज़ें करते हैं जिनसे हमें खुशी मिलती है। तो on festival days we do things that make us happy. We pray to God, हम ईश्वर की प्रार्थना करते हैं। वियर कलरफुल क्लोथ्स, रंग बिरंगे कपड़े पहनते हैं। मीट रिलेटिव्स एंड फ्रेंड्स, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से मिलते हैं। एक्सचेंज गिफ्ट्स, जो हमें उपहार मिलते हैं हम उन्हें आपस में उनकी अदला बदली करते हैं। Sing, dance and eat tasty food, नाचते हैं, गाते हैं और टेस्टी फूड खाते हैं। Everyone loves to celebrate festival, हर कोई त्यौहार मनाना पसंद करता है। कौन नहीं पसंद करेगा? अरे भाई, उसमें हमने रिलेटिव्स से मिले, अपने फ्रेंड्स से मिले, कलरफुल क्लोथ्स पहने, सिंगिंग करी, डांसिंग की, हैं, गिफ्ट्स एक्सचेंज किए, तो ये क्या हमने एंजॉय तो किया। तो हर कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट करना पसंद करता है। Golu is a festival of doll celebrated in Tamil Nadu. अब यहाँ पे हम डॉल फेस्टिवल की बात कर रहे हैं और ये डॉल फेस्टिवल गोलू के नाम से जाना जाता है, जो कि तमिलनाडु में मनाया जाता है। It is a part of 10 day Navratri celebration when people worship goddess Durga. जिस तरह अपने नॉर्थ इंडिया में नवरात्रि सेलिब्रेट की जाती है, 9 डेज की नवरात्रि होती है, उसी तरह तमिलनाडु में ये नवरात्रि का ही पार्ट होता है। गॉडेस दुर्गा की ही इसमें पूजा की जाती है, लेकिन न, किस दिन? नवरात्रि के 10वें दिन। Okay, young girls and women arrange dolls on a large stand that looks like a flight of step.
जो छोटी लड़कियाँ होती हैं और जो घर की औरतें होती हैं, छोटी लड़कियाँ और औरतें, एक लार्ज स्टैंड जो कि सीढ़ी नुमा होता है, उसका अरेंजमेंट करती हैं डॉल्स के लिए। These are usually dolls of gods, goddess, people and animal. और इसमें जो डॉल्स हम लोग यूज़ करेंगे वो किसकी होती हैं? ईश्वर की होती हैं, गॉड भगवान की, देवी देवताओं की, लोगों की और एनिमल्स वगैरह की होती हैं। The doll stand always has an odd number of steps like three, five, seven और नाइन। जो स्टैंड ये लोग डॉल के लिए यूज़ करते हैं उसमें जो सीढ़ियाँ होती हैं, जो स्टेप्स होते हैं, वो ऑड नंबर के होते हैं। मतलब तीन सीढ़ी के स्टैंड वाला स्टैंड लेंगी ये, या फाइव सीढ़ी वाला स्टैंड लेंगी, या सेवन सीढ़ी वाला स्टैंड लेंगी, या नाइन सीढ़ी वाला स्टैंड लेंगी। ओके, तो उसमें ये लोग ऑड नंबर वाला स्टैंड यूज़ करते हैं। People invite friends and relatives to their homes to see the Golu display. लोग अपने घरों में अपने रिश्तेदारों और दोस्तों को आमंत्रित करते हैं जो उन्होंने गोलू डिस्प्ले बनाया है उसे देखने के लिए। जो स्टैंड डॉल्स का उन्होंने सजाया है उसे देखने के लिए वो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को इनवाइट करते हैं अपने घरों में। Each guest gets a small bag of gifts. People sing devotional songs and play music. लोग डिवोशनल सॉन्ग्स को गाते हैं और म्यूजिक बजाते हैं। डिवोशनल सॉन्ग्स क्या होते हैं? जो रिलीजियस सॉन्ग बोले जाते हैं ना, जो ईश्वर की पूजा से रिलेटेड होते हैं, जिन्हें हम लोग भजन कहते हैं, वो वाले गीत गाते हैं और म्यूजिक बजाते हैं। What about the food? अब खाने का क्या? On each of the ten day of Navratri a special dish called Sandal is prepared. Navratri के दसवें दिन एक स्पेशल डिश बनाई जाती है जिसे संदल कहते हैं। The delicious sandal is made with groundnuts, peas and various pulses. जो ये संदल डिश होती है, डिलीशियस संदल, टेस्टी संदल जो है, ये ग्राउंड नट्स, मूंगफली, मटर और बहुत सारी दालों से बनाया जाता है। The display of dolls stay throughout the Navratri days.
पूरे नवरात्रि इसका डिस्प्ले चलता रहता है। On the tenth day the dolls are taken off the stand and packed away carefully. और दसवें दिन जो डॉल्स होती हैं उन्हें स्टैंड से उठा लिया जाता है और इन्हें सावधानी पूर्वक पैक कर दिया जाता है। They will be taken out for the next year's Golu. और ये नेक्स्ट ईयर जब गोलू का फेस्टिवल आएगा तब इन्हें निकाला जाता है। Every year people add new dolls to their set and the collection grows larger. हर साल पीपल अपने ये जो डॉल्स का कलेक्शन है इसमें न्यू डॉल्स ऐड करते जाते हैं। अभी जैसे हमारे पास सिक्स डॉल्स का कलेक्शन है, अब फिर क्या होगा, नेक्स्ट ईयर हम एक और डॉल खरीद लाएँगे, हमारे पास सेवन हो गया। उसके नेक्स्ट ईयर फिर हमने परचेज कर ली और बढ़ गया। तो इस तरह लोगों के पास जो डॉल्स का कलेक्शन है वो बड़ा होता जाता है। The Japanese Doll's Festival Hina Matsuri is very similar to Golu. Japan में भी एक फेस्टिवल मनाया जाता है जिन्हें हम हिना मत्सुरी कहते हैं और ये बिल्कुल गोलू के फेस्टिवल की तरह होता है। The Hina Matsuri dolls are arranged on a red platform. जो हिना मत्सुरी की डॉल्स होती हैं वो रेड कलर के प्लेटफॉर्म पे अरेंज की जाती हैं। Ornamental dolls of the emperor, empress, attendants, musician and courtiers are displayed on it. अभी गोलू फेस्टिवल में जो डॉल्स हमने यूज़ करी थी वो गॉड, गॉडेस, पीपल, एनिमल्स इन सब की थी। लेकिन हिना मत्सुरी में जो डॉल्स यूज़ होती हैं वो किसकी हैं? एम्परर की हैं, एम्प्रेस की हैं, अटेंडेंट्स की हैं, म्यूजिशियंस की हैं एंड कोर्टियर्स की हैं। इनकी डॉल्स को वो यूज़ करते हैं। Hina Matsuri is also called Girls Day. वाह, हिना मत्सुरी फेस्टिवल को गर्ल्स डे के नाम से भी जाना जाता है। एनी गेस इसे गर्ल्स डे क्यों कहा जाता होगा? इसलिए क्योंकि जो गर्ल्स होती हैं उनको डॉल से एक अलग अफेक्शन, एक अलग लव होता है। उनके साथ खेलना पसंद करती हैं, उन्हें अपनी बहुत ही क्लोज फ्रेंड मानती हैं, है ना? इसलिए हिना मत्सुरी फेस्टिवल्स को गर्ल्स डे कहा जाता है क्योंकि उसमें डॉल्स का ही डिस्प्ले है और डॉल्स जो हैं वो गर्ल्स से रिलेटेड होती हैं। People believe that the dolls will protect them from evil spirits. लोग विश्वास करते हैं कि ये जो डॉल्स हैं ये उनकी बुरी आत्माओं से रक्षा करेंगे। A sweet drink called Amazake is special to the Hina Matsuri festival.
गोलू फेस्टिवल में हमने संदल खाया और हिना मत्सुरी में हम क्या पी रहे हैं? अमाजैक। We look forward to festival because they give us a break from our everyday. हम इंतज़ार करते हैं त्योहारों का क्योंकि ये हमें एक ब्रेक देते हैं अपने डेली रूटीन से। थोड़ी सी राहत मिलती है हमारी रोज़ की जो दिनचर्या है उससे। It is also fascinating to learn about them. So students, this was chapter 5, The Doll's Festival. Read it two times and enjoy it. God bless you.